तो सभी को मेरा नमस्कार, वापस आने के लिए आपका धन्यवाद। और आज हम लोग सीखने जा रहे हैं manners के बारे में। तो manners क्या होता है? Manners यहाँ पर लिखा हुआ है कि शिष्टाचार। तो यहाँ पर हिंदी में manners को बोलते हैं शिष्टाचार, मतलब कैसे हम लोग अच्छा तरीका से बात कर सके, दूसरा को रिस्पेक्ट देते हुए कैसे बात कर सके इंग्लिश में, तो यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए हम लोग चालू करते हैं। अच्छे शिष्टाचार को देखने के लिए निम्नलिखित बातों का बेहद ध्यान रखें। To show your good manners keep in mind. तो यहाँ पर ये बता रहा है टू शो, शो मतलब दिखाना, योर मतलब आपका, गुड मतलब अच्छा, manners मतलब जो अच्छा अच्छा मैनर मतलब व्यवहार, कीप इन माइंड, कीप मतलब रखना, इन मतलब अंदर, माइंड मतलब क्या, जो दिमाग है हम लोग का, ठीक है। तो हम लोग जो दिमाग से ही बोलते हैं, दिमाग में ही सोचते हैं। ब्रेन तो बहुत सारा काम करता है, लेकिन दिमाग अलग है, ब्रेन अलग है, मतलब दिमाग ब्रेन का पार्ट है, ठीक है। ये आप समझ गए होंगे, क्योंकि ब्रेन का और भी बहुत सारा फंक्शन रहता है, जैसे पूरा हम लोग का बॉडी का, दिल का धड़कना और खाना, भूख लगना, प्यार, पानी का प्यास लगना, तो ये सब हम लोग का ब्रेन बताता है। लेकिन जो हम लोग सोचते हैं वो कहाँ होता है, माइंड में। तो माइंड ब्रेन का पार्ट है, ठीक है। ज़्यादा हम लोग नहीं जाएंगे बायोलॉजी में, अभी हम लोग बस इंग्लिश करेंगे। आप किसी से कुछ मांग रहे हो तो प्लीज़, काइंडली जैसे शब्द का प्रयोग कीजिए। तो यहाँ पर लिखा है जैसे हम लोग किसी से कुछ मांग रहे हैं, जैसे किसी से हम पेन मांग रहे हैं तो प्लीज़ पेन दे दीजिए। इंग्लिश में प्लीज़ बोलते हैं या काइंडली बोलते हैं, काइंडली मुझे पेन दे दीजिए। If you are asking someone for something use please, kindly sort of words. तो यहाँ पर वही इंग्लिश में लिखा हुआ है। इफ़ मतलब होता है अगर, यू मतलब होता है आप, आर आस्किंग मतलब पूछ रहे हैं, समवन किसी से, फॉर समथिंग किसी चीज़ के लिए, समथिंग मतलब किसी चीज़ के लिए, यूज़ मतलब प्रयोग कीजिए, प्लीज़ या काइंडली सॉर्ट ऑफ वर्ड्स, ठीक है। तो ये सब का वर्ड्स का आप लोग प्रयोग कीजिए, ठीक है। नंबर टू में हम लोग आते हैं। आपको कुछ दिया गया या आपकी किसी बात को महत्व दिया गया तो thanks कहना मत भूलिए। Thanks यहाँ पर हम लोग को प्रयोग करना है। यहाँ पर क्या लिखा है, if your, your, Your were given something और given importance always say thanks. बोलते हैं अगर योर मतलब आपको आ, कुछ दिया गया, गिवन मतलब दिया गया, समथिंग कुछ दिए, कुछ दिया गया, ठीक है। समथिंग मतलब कुछ, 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 ठीक है, कोई भी चीज़ हो सकता है। समथिंग मतलब कोई भी चीज़। और मतलब होता है यहाँ, और हिंदी में हम लोग क्या प्रयोग करते हैं, और ये मतलब मीना और रीना जा रहे थे, तो यहाँ पर क्या हो गया, और का मतलब हो गया हिंदी में कि दोनों, दोनों जा रहे थे। लेकिन यहाँ इंग्लिश में और का मतलब क्या है, या, मीना या रीना सड़क से जा रही थी, तो यहाँ पर हम लोग क्या यूज़ किए, या यूज़ किए, ठीक है। तो या का मतलब होता है और इंग्लिश में, ठीक है। Given importance, if you were given something और given importance always say thank. Importance मतलब आपको कोई इज्जत दे रहा है, आपका इम्पोर्टेंट कर रहा है, आपको रिस्पेक्ट कर रहा है या आपको ऊपर ध्यान दे रहा है, तो ऑलवेज से थैंक्स. तो जैसे हम लोग थैंक्स का प्रयोग कब करते हैं, जब हम लोग को कोई तोहफ़ा देता है, सो तोहफ़ा दिए तो थैंक्स बोलता है, ठीक है, कुछ दिया हम लोग को, तो उस समय ज़्यादातर हम लोग थैंक्स प्रयोग करते हैं। या मेरा कोई मदद किया, जैसे हम गिर गए तो मेरे कोई उठाने आया, उसको हम लोग क्या बोलेंगे, थैंक्स, ठीक है। Thank you is more formal than thanks. Thank you ये फॉर्मल है, ठीक है। जैसे आप लोग कोई लेटर लिख रहे हैं, लेटर में आपको थैंक यू लिखना है, थैंक्स नहीं लिखना है। जैसे कोई निबंध लिख रहे, पत्र लिख रहे इंग्लिश में, तो थैंक यू का प्रयोग करना है, वहाँ पर थैंक्स नहीं लगाना है। बात करने के लिए जैसे फ्रैंकली, जैसे अभी घर में या बाहर किसी दोस्त से या कॉलेज में या स्कूल में या ऑफिस में, तो किसी से अगर कोई मेरे को कुछ गिफ्ट दिया तो हम क्या बोलेंगे, थैंक्स। थैंक यू भी बोल सकते हैं, ठीक है, लेकिन थैंक यू का प्रयोग लेटर में करना है, थैंक्स का प्रयोग नहीं कर सकते। और ऐसे बात करने समय थैंक्स का भी प्रयोग कर सकते, थैंक यू का भी प्रयोग कर सकते। आई होप आपको समझ आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं। अरे क्या हो गया, हाँ, अगर कोई आपका ध्यान करे तो कहे वेलकम या मेंशन नॉट या माय प्लेजर या इट्स ओके आदि। वेलकम मतलब होता है आपका धन्यवाद, और मतलब नहीं धन्यवाद नहीं, जैसे आपको कोई कुछ दिया, जैसे आपको कोई थैंक यू बोले, जैसे आप किसी को गिफ्ट दिए तो आपको क्या बोला, थैंक यू, तो उसका बदले में बोलना आपको वेलकम. ये सब तो हम लोग कर चुके होंगे, ये सब तो आप लोग को पता होगा, ज़्यादा इस पे टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। या मेंशन नॉट, मेंशन नॉट भी आप बोल सकते हैं, ठीक है, मतलब कोई, कोई नहीं, कोई नहीं, ठीक है, कोई नहीं, इंग्लिश में मतलब हिंदी में मतलब है कोई नहीं, या मेंशन नॉट इंग्लिश में, ठीक है। या माय प्लेजर मतलब ये तो मेरा खुशकिस्मती है, ऐसे बोलना है, ठीक है। ये हिंदी में मैं आपको बता दिया माय प्लेजर, लेकिन ज़्यादातर वेलकम ही बोलिएगा। और जैसे आपको कोई बहुत मतलब माय प्लेजर मतलब कोई बड़ा आदमी को आप गिफ्ट दे रहे, जैसे कोई राजा या मंत्री हो गया, तो ऐसे आप बोल सकती है तो मेरा खुशकिस्मती है कि मैंने आपको गिफ्ट दिया, बोला माय प्लेजर, ठीक है। ऐसे वेलकम भी बोल सकते हैं, ठीक है। इट्स ओके आदि, इट्स ओके भी बोल सकते हैं, इट्स ओके मतलब जो आप, आपको देखना पड़ेगा आप किसको क्या कर रहे हैं, ठीक है। If someone thanks you for something you can say welcome, mention not, my pleasure, it's okay, it's all right etcetera. अब तो मुझे लगता है आपको सेंटेंस पढ़ने भी आ गया होगा। इफ़ मतलब होता है अगर, समवन मतलब होता है कोई, थैंक्स मतलब होता है धन्यवाद, यू मतलब होता है आपको, फॉर समथिंग किसी चीज़ के लिए, चीज़ मतलब हो गया समथिंग, यू कैन से आप, कैन मतलब कह स, से मतलब होता है बोल सकते, ठीक है। सकते मतलब हो गया यहाँ पर कैन, ठीक है। You can say welcome, welcome बोल सकते हैं, या मेंशन नॉट बोल सकते हैं, या माय प्लेजर बोल सकते हैं, इट्स ओके बोल सकते हैं, इट्स ऑल राइट बोल सकते हैं, एटसेट्रा बोल सकते हैं, ठीक है। बहुत अच्छा। यहाँ पर आप एक चीज़ नोटिस किए होंगे, यह एक और जोड़ दिया है, इट्स ओके का बाद इट्स ऑल राइट भी जोड़ दिया है। तो ये आपको देखना पड़ेगा। मेनली आप ये सब का प्रयोग कर सकते हैं अभी के लिए, और अगर आप जानना चाहते हैं और इसके बारे तो इसके बारे आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए पॉइंट नंबर फोर देखते क्या है। जब आप किसी से फ़ोन पर बात कर रहे हो और कोई बात या शब्द आप सुन नहीं पाए तो कुछ इस तरह कहिए, आई बेग योर पार्डन, या I am sorry, या आई डिडंट गेट इट, या एक्सक्यूज़ मी। ठीक है, पहले देख लेते क्या आई बेग। बेग मतलब होता है भीख मांग रहे, लेकिन इंग्लिश में मतलब कृपा करे, मतलब I beg your pardon, pardon मतलब कृपा करे, ठीक है। बेग मतलब हम, बेग मतलब यहाँ पर हो गया कि भिखारी कौन होता है, भिखारी जो भीख माँगता है वो लोग मतलब बहुत दुर्बल स्थिति में रहता है, तो यहाँ पर आप भी दुर्बल स्थिति में है। बैग मतलब ऐसा मत सोचिए आप भिखारी हो गए, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। बैग सिर्फ बोलने का तरीका है। आई बेग योर पार्डन मतलब सुनने में, जैसे हम फ़ोन में किसी से बात कर रहे हैं सुनने में दिक्कत हो गया, आई बेग योर पार्डन, ठीक है, तो समझ जाएगा इसको सुनने में दिक्कत हो रहा है। तो आई बेग योर पार्डन का मतलब होता है आई एम सॉरी, सॉरी मेरे को सुनने में दिक्कत है, मेरे को सुनने में दिक्कत मतलब सु-, कुछ सुनाई नहीं दिया वो अलग है। पहले आपको बोलना है आई बेग योर पार्डन, I am unable to hear ये यहाँ पर नहीं लिखा है, मैं अपने से बोल रहा हूँ। I beg your pardon I am unable to hear what you say can you speak once again ठीक है? तो देखिए, ऐसे आप लोग बोल सकते हैं। तो पहले आई बेग योर पार्डन या I am sorry I am sorry मैं सॉरी हूँ। सॉरी मतलब आप समझ गए। या आई डिडंट गेट इट मतलब मेरे को वो समझ में नहीं आया जो आप बोले। गेट इट मतलब वो समझ में नहीं आया। यहाँ पर ये ऐसे बोल रहा है। या एक्सक्यूज़ मी एक्सक्यूज़ मी का मतलब तो आपको पता ही होगा। या नम्रता से कह सकते हैं will you please repeat it I didn't get you आदि। तो आप सीधा ये बोल सकते हैं विल यू प्लीज़ क्या आप प्लीज़ रिपीट करेंगे, कृपा करके वापस बोलेंगे रिपीट मतलब वापस, ठीक है? आई डिडंट गेट यू मेरे को आपका कुछ, आप जो बोले हो समझ में नहीं आया। मतलब आपका आवाज़ भी सुनाई नहीं दिया, वो समझ जाता है, आदि, ठीक है? While talking over the phone, if you couldn't hear something, you can say, I beg your pardon or I am sorry I didn't get it, excuse me, or you may politely say, will you please repeat it, I didn't get you, etc. तो यहाँ पर वह इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया। वाइल मतलब जब आप फ़ोन में, टॉकिंग मतलब बात कर रहे हैं, ओवर द फ़ोन मतलब फ़ोन पे, ठीक है। वाइल जब, टॉकिंग मतलब बात, ओवर द फ़ोन मतलब फ़ोन के ऊपर, ओवर मतलब ऊपर, फ़ोन मतलब फ़ोन, ठीक है। फ़ोन के ऊपर बात करें। If you couldn't hear someone, if मतलब अगर आप, हियर मतलब सुनना होता है, मतलब नहीं सुन पा रहे, नहीं मतलब कुडंट हो गया, समथिंग कुछ जो बोला वो नहीं सुन पा रहे, यू कैन से आप बोल सकते हैं, से मतलब हो गया बोलना, आई बेग योर पार्डन मैं आपसे कृपा करके आपका पार्डन मतलब क्षमा चाहता हूँ, ठीक है, या कृपा करे। और आई एम सॉरी मैं सॉरी हूँ, और आई डिडंट गेट इट मुझे वो समझ नहीं आया जो आप बोले, और excuse me, excuse me please ऐसे आप बोल सकते हैं, ठीक है। प्लीज़ मत बोलेगा, एक्सक्यूज़ मी तो समझ जाएगा कि आपको सुनने में दिक्कत हुआ। और you may politely say will you please repeat I didn't get you etcetera. तो यहाँ पर मैंने आपको पहले बता दिया हिंदी में, विल यू का मतलब प्लीज़ आप फिर से रिपीट, फिर से बोले, मेरे को आपका कुछ बात समझ नहीं आया। एटसेट्रा मतलब होता है और, मतलब और भी तरीक़ा से आप लोग बोल सकते हैं। एटसेट्रा जब भी आप देखेंगे तो सोचिएगा कि और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन यहाँ पर हम लोग नहीं लिख रहे, इसका मतलब ये है। जैसे वहाँ पर सड़क पे क्या क्या जा रही थी, ट्रेन, बस और एटसेट्रा। एटसेट्रा का मतलब हो गया आदि, ठीक है, आदि, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। पांचवा पॉइंट है, आप किसी महिला या किसी अपने से बड़े को या किसी बुज़ुर्ग को रास्ता देते वक्त कहे आफ्टर you, इसका अर्थ है कि आप कहना चाहते हैं पहले आप फिर मैं। तो ये बहुत अच्छा समझ में आ गया आपको, इसको समझाने का ज़रूरत नहीं है। आफ्टर यू मतलब आपके बाद, आफ्टर मतलब बाद आपके। तो मैंने आपको पहले ही बताया था कि इंग्लिश में इधर उधर वर्ड रहता है, हिंदी में फिर उसको जोड़ना पड़ता है, ठीक है। वैसे अलग अलग, लेकिन मीनिंग आपको समझ में आ जाएगा। आफ्टर मतलब होता है बाद, यू मतलब होता है आपके, तो आपके बाद। लेकिन यहाँ पर हम लोग इंग्लिश में ऐसे ही लिखते हैं, ऐसे ही बोलते हैं, ऐसे ही हर, हर जगह हम लोग बोलेंगे। While giving a way or path to a lady, someone older or elder or elderly people politely say after you, it simply implies that you respect that person and gives him or her more importance than yourself. तो while मतलब होता है जब, गिविंग मतलब देना, अ वे, वे मतलब होता है रास्ता या मतलब पाथ, जगह देना, मतलब टू अ लेडी, लेडी मतलब होता है औरत या लड़की या कोई भी, समवन किसी को, किसी को भी, जैसे कोई बूढ़ा आदमी है, ठीक है, मतलब कोई बड़ा आपसे, तो ओल्डर मतलब हो गया कि बुज़ुर्ग हो गया, एल्डर मतलब हो गया बड़ा, ठीक है। और एक बार बोलते हैं ओल्डर मतलब हो गया कि बुज़ुर्ग आदमी और एल्डर मतलब हो गया बड़ा आपसे, ठीक है। और एल्डरली पीपल जो बड़े हैं आप लोग से, पोलाइटली से मतलब नम्रता पूर्वक बोले, पोलाइटली मतलब नम्रता और से मतलब हो गया बोले, आफ्टर यू आपके बाद, ठीक है, मतलब बाद आपके, तो आप समझ जाएँगे। If simply sorry it simply implies मतलब ये सिंपली मतलब आसानी से, इम्प्लाइज मतलब बता रहा है, दैट मतलब कि वो आसानी से बता रहा है कि यू रिस्पेक्ट दैट पर्सन, आप उस रिस्पेक्ट मतलब उसका बहुत इज्जत करते हैं, दैट पर्सन वो पर्सन, पर्सन मतलब हो गया इंसान, जो आदमी है या औरत है कोई भी पर्सन मतलब आदमी औरत कोई भी हो सकता है, बच्चा भी हो सकता है, बड़ा भी, कोई भी पर्सन इंसान होना चाहिए बस, और कुछ नहीं। या मैन नहीं बोल रहा है, विमेन नहीं बोल रहा है, मतलब आदमी औरत नहीं बोल रहा है, पर्सन बोल रहा है, तो कोई भी इंसान होगा तो उसको पर्सन बोलेंगे, ठीक है, ठीक है। एंड गिव्स हिम और her more importance than yourself, और एंड मतलब हो गया और, गिव्स मतलब आप देते हैं, हिम और हर, हिम हम लोग आदमी लोग के लिए यूज़ करते हैं, हर हम लोग औरत लोग के लिए यूज़ करते हैं। More importance than you, more मतलब हो गया ज़्यादा, इम्पोर्टेंस मतलब हो गया कि क्या, इम्पोर्टेंस मतलब आप उसको इम्पोर्टेंस दे रहे हैं, मतलब आप उसको, मतलब वो आपको इम्पोर्टेंस दे रहा है। इम्पोर्टेंस मतलब समझ गए होंगे, या मतलब आपको ध्यान ज़्यादा दे रहा है, आपको बहुत इम्पोर्टेंस मतलब आपका रिस्पेक्ट कर रहा है दैन योर सेल्फ, ठीक है। It simply implies that you respect that person gives more importance than yourself. मतलब आप वो आदमी को ज़्यादा रिस्पेक्ट दे रहे हैं, ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, वही है जो आपसे बड़े हैं। तो उनको क्या बोलना है, जैसे कोई आदमी जा रहा है, ठीक है, बस से, बस से उतरने वाला है, ठीक है, और देख रहे हैं कि आपका पीछे कोई बुज़ुर्ग आदमी है, ठीक है, तो उनको बोलना है आफ्टर यू, मतलब ऐसे इशारा, हाथ, हाथ का भी इशारा देना होगा, आफ्टर यू मतलब पहले आप, वही आप बता रहा है, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं, क्या लिखा हुआ है वीडियो में, मतलब पीडीएफ में, सिक्स नंबर। अगर कोई आपसे पूछे हाउ आर यू, और आम तौर पर आप कहते हैं I am fine, लेकिन साथ ही साथ आपको उस व्यक्ति का हाल चाल भी पूछना चाहिए। आप कह सकते हैं I am fine, what about you, या ग्रेट यू टेल मी, या फाइन एंड यू आदि। तो यहाँ पर अगर आपसे कोई पूछता है हाउ आर यू, मतलब हाउ मतलब कैसे, आर मतलब है आप, यू आप, ठीक है, हाउ आर यू. तो आम तौर पर आप कहते हैं I am fine. I am मतलब मैं हूँ, फाइन मतलब ठीक है, ठीक है। लेकिन साथ ही साथ आपको उस व्यक्ति का हाल चाल भी पूछना चाहिए। जैसे आप, आपसे कोई पूछता है हाउ आर यू, तो आपको बोलता है I am fine, लेकिन आपको पूछना चाहिए क्या, आप कह सकते हैं I am fine, what about you, मतलब हम ठीक है, आप कैसे। अधिकतर क्या होता है ना कि कोई हमसे पूछता है how are you, I am fine, तो I am fine बोल के हम चुप रह जाते हैं। लेकिन आपको अगर वो आदमी से ज़्यादा कोई भी आदमी, औरत, बच्चे, वॉटेवर, किससे भी कोई भी बात करना है, अगर आपको कोई पूछता है, आपको नहीं बात करना है तो बस I am fine बोल के चुप रह जाइए, ज़्यादा बात मत बढ़ाइए। अगर आपको किसी से बात करना है, कोई आपसे पूछता है कि how are you, I am fine बोलना और आपको भी उनसे बात करना है, तो आपको क्या बोलना है, I am fine, what about you. What मतलब हो गया, व्हाट मतलब है क्या, अबाउट यू आपके बारे, आपका क्या हाल है, तो ऐसे आप बोल सकते हैं, ठीक है। या ग्रेट यू टेल, या फाइन एंड यू. तो आप ऐसे बोलते हाउ आर यू, तो आप बोल सकते हैं मतलब बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, तो बोल सकते हैं ग्रेट यू टेल, आप बताइए, टेल मतलब हो गया बताइए, ठीक है। या फाइन एंड यू आदि, मतलब मैं तो ठीक हूँ, फाइन मतलब ठीक हूँ, और आप बताइए, एंड मतलब हो गया आ, और, और यू मतलब हो गया आप।
ठीक है, तो ऐसे हम आपसे पूछते हैं, तीन बार पूछेंगे, ठीक है। हाउ आर यू, तो आपको क्या बोलना है, I am fine, ठीक है। और आपको अगर किसी से बात करना है या बात को जारी रखने किसी से कोई पूछता है हाउ आर यू, तो हम बोलेंगे I am fine, what about you. या बोल सकते हैं वो मुझसे पूछा हाउ आर यू, फिर हम बोलेंगे ग्रेट यू टेल। या लास्ट में जो लिखा हुआ है how are you, fine and you, ऐसे बोल सकते हैं। तो आपको देखना कैसे आपको बोलना है, ऐसा आप बोलेंगे फाइन एंड यू, ऐसे कुछ समझ में नहीं आएगा। तो बोलने का भी ऊपर बहुत ध्यान दीजिएगा। जैसे ऐसे ऐसे ग्रेट बोल रहे तो ऐसे मत बोले ग्रेट, ऐसे मत बोले ग्रेट, ऐसे ग्रेट, ऐसे मतलब थोड़ा खुशी से ग्रेट यू टेल, मतलब यू टेल ऐसे बोलना है, ठीक है। तो फाइन एंड यू ऐसे बोल, एंड यू, ठीक है। समझ में आ रहा है आपको? हाँ, मेरे को तो लग रहा है आ रहा है। अब आपको देखिए जैसे हम बोल रहे हैं वैसे बोलिएगा बस, और कुछ नहीं हम चाहते। हम तो आपको पहले ही बोले कि मैं आपके साथ रहूँगा पूरा ये कोर्स ख़त्म होने तक, और आप एक एक्सपर्ट बन जाएंगे इंग्लिश बोलने में। अभी तक तो आप सीख भी गए होंगे, थोड़ा थोड़ा सेंटेंस पढ़ना सीख गए होंगे जो जो मैं आपको बताया होऊंगा। पिछले क्लास में भी मैंने आपको बहुत सारा चीज़ बताया कि क्या बताया था मैं भूल गया, रुकिए रुकिए रुकिए, क्या बताया था मैं manners के पहले क्या बताया था? हाँ वही गुड नाइट गुड इवनिंग वो सब मैंने आपको बताया था कैसे करना है, ग्रीटिंग्स कैसे, ग्रीटिंग मतलब वही मिलना, हाल चाल। manners मतलब यहाँ पर हम लोग रिस्पेक्ट सीख रहे हैं, ठीक है, बहुत ज़रूरी है रिस्पेक्ट। अगर आप किसी को रिस्पेक्ट नहीं देंगे तो इस सोचिएगा भी मत कि आपको कोई रिस्पेक्ट करे, और वो आपका ऊपर है किसको रिस्पेक्ट देना किसको नहीं देना, ठीक है। लेकिन आपको सबको रिस्पेक्ट देना चाहिए, क्योंकि अगर आप किसी से रिस्पेक्ट चाहते हैं लेकिन आप रिस्पेक्ट नहीं देते हैं तो आपको नहीं मिलेगा। अगर आपको किसी से रिस्पेक्ट नहीं चाहिए तो मत दीजिए उसको रिस्पेक्ट, यही है, ठीक है। जैसा आप करेंगे वैसा भरेंगे, ठीक है। तो आगे हम लोग बढ़ते हैं। क्या मैंने इतना बोल दिया आपको, दिल में मत लीजिएगा। नंबर सात, अगर आप किसी की बात बीच में ही रोक कर अपनी बात कहना चाहते तो कुछ इस तरह कहिए, ठीक है। सॉरी टू इंटरप्ट यू और सॉरी टू इंटरवीन। और जब वो व्यक्ति आप पर ध्यान दे तो अपनी बात रखिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये बोल रहा है कि अगर आप किसी बात बीच में ही रोक, आप कोई बोल रहा है, ठीक है, बोले जा रहा है, बोले जा रहा है, ठीक है, अगर आप किसी को रोकना चाहते हैं, सॉरी टू इंटरप्ट यू मतलब सॉरी आपको इंटर, आपको बीच में रोकने के लिए, तो इंटरप्ट मतलब हो गया कि उसको बीच में रोक दिया, ठीक है। तो यू मतलब हो गया यू मतलब वो, और सॉरी टू इंटरवीन मतलब सॉरी आपको बीच में रोकने के लिए, इंटरवीन मतलब आपका बीच में आपको बात में घुसने के लिए, बीच में आपको रोकने के लिए। और जब वो व्यक्ति आप पर ध्यान दे तो अपनी बात रखिए, और जब वो व्यक्ति आपके ऊपर ध्यान दे तो आप अपना बात रख सकते हैं, ठीक है। वही इंग्लिश में लिखा हुआ है, if you wish to cut someone short और interrupt say politely sorry to interrupt you और sorry to intervene and then proceed. तो यह बोलते हैं अगर आप विश मतलब विश मतलब चाहते हैं, इच्छा है आपका, टू कट मतलब बीच में उसका बात को कट करना मतलब काटना, समवन किसी का शॉर्ट और इंटरप्ट, समवन शॉर्ट तो जो बोल रहा है उसको बीच में इंटरप्ट मतलब उसका बीच में उसको रोकना, से पोलाइटली आप बोले नम्रता से, पोलाइटली मतलब नम्रता, sorry to interrupt you, sorry आपको बीच में आपको हम रोके, ठीक है, और sorry to intervene and then proceed या सॉरी टू इंटरवीन। अभी कोई हिंदी में बोले जा रहे हैं, ठीक है यार, आप हिंदी में कैसे बोलेंगे? कृपा करके मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ, आप ये हिंदी में बोलेंगे, ठीक है। अभी कोई बोले जा रहा है, ठीक है, बोले जा रहा है और आपको आपको अपना बात रखना है, लेकिन लेकिन आप अपना बात रखना है तो कैसे आप हिंदी में बोलेंगे? आप हिंदी में बोलेंगे लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ, तो आप हिंदी में ऐसे बोलेंगे। अब इंग्लिश में आप ऐसे बोलेंगे सॉरी टू इंटरवीन यू, मतलब यहाँ पर आप थोड़ा रिस्पेक्ट दे रहे, सॉरी टू इंटरप्ट यू, ऐसे आप थोड़ा रिस्पेक्ट दे रहे। कृपा करके मैं अपना बात कहना चाहता हूँ कि, फिर आप अपना बात चालू करेंगे। तो समझ में आपको आ गया होगा। ये वाला मैं इंग्लिश में पढ़ देता हूँ। Point six, if someone ask you how are you, it's pretty common, you can you say I am fine, but it's better as better to ask him or her as well about how he or she is. ये स्लैश मतलब होता है और, ठीक है, या लेकिन आपको लिखते समय ये और इसका ज़्यादा प्रयोग मत करिए, जैसे ही या शी, लड़की या लड़का, तो यहाँ पर आपको प्रयोग करना। आप देखिए हर जगह इसको यूज़ मत करिएगा, जहाँ पर आप देखते हैं इसका यूज़ वहीं पर ही करिएगा। अभी आप सीखते रहेंगे या देखते रहेंगे तो आपको अच्छा से पता चल जाएगा। You can rather say I am fine, what about you, और great, you tell और फाइन एंड you etcetera. तो यहाँ पर बहुत अच्छा से बताया गया है। कुछ कुछ वर्ड आपको प्रीटी कॉमन, प्रीटी मतलब कॉमन मतलब बहुत कॉमन है, बहुत प्रीटी मतलब बहुत अच्छा कॉमन है, ठीक है। प्रीटी मतलब होता है सुंदर, लेकिन यहाँ पर इसका मीनिंग है बहुत कॉमन है ये सब, जैसे how are you, I am fine, what about you, तो ये बहुत कॉमन है, ठीक है, वही ये बोल रहा है। और तो इस पर कोई हार्ड वर्ड मुझे दिख नहीं रहा है। You can rather say, rather मतलब आप बोल सकते हैं, ठीक है, रैदर मतलब ये आप बोल सकते हैं या ये बोल सकते हैं, ठीक है, रैदर, ठीक है।
और आगे हम लोग पढ़ेंगे, लास्ट भाग में हम लोग आ गए हैं आज के मैनर्स वाले लेक्चर के। जब आप लोगों के साथ बात करते हैं और अच्छा व्यवहार दिखाते हैं तो आपको समाज में इज्जत दी जाती है। ये भी याद रहे कि केवल इन शब्दों का वाक्यांशों का प्रयोग करना ही काफ़ी नहीं, बल्कि जो भी बोले नम्रता और प्रेम से बोले। हाँ, जैसे गुस्सा में किसी को ऐसे बोल दे, कोई आपसे पूछा how how are you, आप बोल दिया I am fine what about you, <laughs> ऐसे बोलेंगे तो फिर वो आदमी डर जाएगा। तो आपको बोलना है आराम से I am fine what about you, तब वो आपसे बात करेगा। आपसे गुस्सा में लग रहा है जिम से आए हुए एकदम गुस्सा में और बोल दिया I am fine what about you, तो आदमी डर के मतलब आपसे बात नहीं करेगा, थोड़ा दूर दूर भागेगा। फिर फिर आपको ही ख़राब लगेगा, फिर आप बोलेंगे सब तो मेरा ठीक है, फिर वो मेरे से क्यों दूर जा रहा है, लगता है मेरा चेहरा ही ख़राब है। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, आपको अपना व्यवहार थोड़ा सुधारना पड़ेगा, थोड़ा इज्जत देंगे। ऐसा कोई दुनिया में कोई ख़राब नहीं है, सब अच्छा दिखता है, ठीक है। ये भी याद रहे कि केवल इन शब्दों का वाक्यांशों का प्रयोग करना ही काफ़ी नहीं, बल्कि जो भी बोले नम्रता प्रेम से बोले, तो प्रेम से बोले, जैसे ग्रेट यू टेल ऐसे बोले, ठीक है। शिष्टाचार ये यही पर ख़त्म नहीं होता, तो मैनर्स यहाँ पर ख़त्म नहीं होता, बल्कि जैसे दो वक्त के साथ आप अंग्रेज़ी भाषा की गहराई और बेहतर समझेंगे, कई नई बातें आपके सामने आएंगी। तो यहाँ पर एक मैनर्स ख़त्म नहीं होता, ये तो बस थोड़ा थोड़ा चीज़ आपको सीखा है, और भी बहुत सारे चीज़ आप जैसे पढ़ते जाएंगे सीखते जाएंगे, बुक्स रीड करेंगे, बुक्स पढ़िए इंग्लिश का, मैं आपको बोलूँगा। यहाँ पर आप सीखते जा रहे हैं, आपको समझ आ रहा है तो बुक्स पे जाइए। पहले पतला पतला जो बुक्स आता है, स्टोरी बुक्स जो बच्चा लोग का आता है, पहले आप उसको पढ़िए। जो स्टोरी बुक्स आता है अकबर एंड बीरबल का आता है, ये सब बच्चे लोग के लिए लागू नहीं। आप मत बोलिए बच्चा कौन पढ़ेगा, नहीं, बड़ा लोग के लिए भी लागू होता है। बड़ा लोग तो बच्चा लोग से भी गया गुजरा रहता है, हम आपको बता रहे हैं। बच्चा लोग मतलब वो लोग के अंदर क्या रहता है, विजडम रहता है। तो आपको अच्छा अच्छा किताब पढ़ना है, मॉरल स्टोरी पढ़ना है, जो चार पांच लाइन का होगा, तो उसको पढ़ पढ़ के आपका दिमाग भी खुलेगा और आप इंग्लिश में सोच भी पाएंगे। जैसे अभी हम लोग हिंदी में सोच के बात करते हैं, तो आपको वैसा बनाने के इंग्लिश में भी सोच सके, ठीक है। अब यह इंग्लिश में भी पढ़ दे रहे हैं। When you behave civilized and cultured, you are given respect in society. एक बात मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपको मतलब गुस्सा में बात करना है तो कब गुस्सा में बात करें। जैसे आप अपना ओपिनियन रख रहे, कुछ आप अपना पॉइंट रख रहे किसी के सामने, कि no this should happen I tell you that he is wrong तो यहाँ पर देखिए कैसे हम बोले कि गुस्सा में जैसे अपना हिंदी में मैं आपको बताता हूँ कि नहीं, वो जो बोल रहा है सही नहीं है, मैं बता रहा हूँ वो गलत है। तो ऐसे आपको हिंदी में या इंग्लिश में आपको कहाँ गुस्सा, जो आप हिंदी में करते हैं वही इंग्लिश है और वो वही बाकी सारा लैंग्वेज है, खाली वर्ड्स अलग है, मीनिंग सब सेम है, भाव अलग है, सब इंसान सेम है, अफ्रीकन, अमेरिकन, कोरियन, कनेडियन सब सेम है, सबका भाव एक ही है, खाली दिखने में अलग है बस, और ये आपको नहीं जानना है, ठीक है। तो ऐसे मत समझिएगा हम नहीं कर सकते, ऐसे सब कोई बोलता है, लेकिन करता तो सब इंसान ही है ना। चाँद पे भी तो इंसान ही गया था, और बहुत सारा लोग जो बड़ा बड़ा काम करते हैं इंसान ही करता है ना। दर्द तो सभी को होता है, लेकिन टाइम के साथ साथ जब आपको सक्सेस मिलता है तो सब दर्द भूल जाते हैं, ठीक है। आप लोग सीख रहे हो वही मेरे लिए सक्सेस है, तो मैं अपना जो दर्द सब है भूल जाता हूँ, ठीक है। तो मेरे साथ बने रहिए। जस्ट मेरे use of such words और phrases is not enough, मतलब ये सब वर्ड का जो मैं आपको हिंदी में बताया या इंग्लिश में वही लिखा है, जस्ट मतलब बस मेरे यूज़ ऑफ वर्ड मतलब ये सब वर्ड का, और फ्रेजेस मतलब जो आ, क्या बोलते हैं, फ्रेजेस मतलब जो सेंटेंसेस सब है, सेंटेंसेस मतलब छोटा छोटा, फ्रेजेस मतलब छोटा छोटा सेंटेंसेस, ठीक है। पंक्ति भी बोलते हैं हिंदी में, इज़ नॉट इनफ, बहुत मतलब इनफ नहीं है, मतलब उतना नहीं है, ठीक है। और भी बहुत सारे चीज़ है। When you behave in civilise and culture, मतलब सिविलाइज मतलब कल्चर, मतलब एकदम आपका कल्चर दिखता है कि आप कैसे हैं, अच्छे हैं या बुरे, बुरे नहीं है, मतलब कैसा कल्चर है। ऐसे हम लोग अमेरिकन से मिलेंगे तो वो लोग का अलग कल्चर है, वो लोग अलग तरीक़ा से बात करते हैं, फ्रेंच अलग तरीक़ा से बात करता है, अमेरिकन और कनेडियन अलग तरीक़े से बात करता है, उसके बाद फिर चाइनीज़ लोग अलग तरीक़ा से बात करता है। हम लोग इंग्लिश सबका देखेंगे, इंग्लिश का बोलने का तरीक़ा अलग है, इंडियन लोग का अलग है, अमेरिकन लोग का अलग है, ब्रिटिश लोग का अलग है, सबका अलग है, ठीक है। तो वही है मैं बोलना चाहता हूँ, ठीक है। तो वो कल्चर दिखता है कि आप कैसे बात करते हैं, और गुस्सा से बात करेंगे तो फिर आपका कल्चर दिखेगा, ये लोग तो बहुत गुस्सा वाला आदमी लोग है, ये लोग से दूर रहो। लेकिन हम लोग प्यार से बात करेंगे तो पता चलेगा ये ठीक है, ठीक है, चलो। You need to be polite and humble in your speaking as well. तो आपको थोड़ा पोलाइट रहना पड़ेगा, थोड़ा हम्बल रहना पड़ेगा in your speaking as well. तो बोलते समय भी आपको थोड़ा हम्बल रहना पड़ेगा, थोड़ा पोलाइट रहना पड़ेगा। बहुत लोग हम देखे हैं जो बात करते कान में लगते इतना ज़ोर ज़ोर बात मतलब वो लोग का बोली ऐसा रहता है तो वैसा नहीं बनना है। हम लोग को तो पोलाइट रहना है, क्या जल्दी है, आराम से बात करना है, हर एक वर्ड को ठीक से बोलना है, ठीक है। लेकिन बहुत बार क्या होता है, हम लोग जैसे अभी एग्ज़ाम का तैयारी होगा या किसी चीज़ का भी तो हम लोग थोड़ा थोड़ा चिंता में आ जाते हैं तो उस समय का बात अलग है, उस समय आप जानबूझ के तो नहीं कर रहे, ठीक है। लेकिन आपको ज़्यादातर किसी से भी बात करें, क्योंकि आप दूसरा कोई इंसान से बात कर रहे हैं, मशीन से बात कर रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से बात कर रहे हैं, तो बात अलग है। उसको आप कुछ भी बोलिए उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो अपना काम करेगा। बस बोलेंगे लाइट ऑन कर दो, लाइट ऑन करेगा, ये ये ब्रेड टोस्ट कर दो तो टोस्ट कर देगा। तो रोबोट को, रोबोट लोग को ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि वो लोग का दिल नहीं है, लेकिन इंसान लोग का दिल रहता है। तो आपको देख रहे बात करें तो एकदम आराम से करना चाहिए, क्योंकि फिर आप तो जानते हैं हम लोग कोई थोड़ा कुछ बोल देते हैं हम लोग सोचते रहते हैं, दूसरा को आप लोग कुछ बोल देते हैं तो वो लोग भी सोचेगा ही ना। इसीलिए जितना हो सके ये आपको बात नहीं करना तो मत करिए, बस आराम से बोल दीजिए sorry I will talk to you later, now I am busy, तो ऐसे बोल सकते हैं आप, तो भी बोलेगा ओके ओके नो प्रॉब्लम, तो ठीक है। तो आपको हम्बल रहना पड़ेगा, पोलाइट रहना पड़ेगा इन योर स्पीकिंग, बोलते समय, स्पीकिंग मतलब बोलते एज वेल, मतलब बोलते समय भी आपको पोलाइट रहना पड़ेगा और व्यवहार भी आपका अच्छा होना चाहिए। ये नहीं कि खाली बोल रहे हैं हम अच्छा तरीका से और चल रहे हैं एकदम गुंडा जैसे, नहीं वैसा नहीं। आपको अपना बॉडी लैंग्वेज भी सही रखना पड़ेगा और अपना बोल रहे कैसे, कैसे अपने आप को ड्रेस किए है, कैसे अपने आप को मतलब साफ़ सुथरा है कि नहीं, वो सब सब आपका इंटरव्यू में मेनली ये सब दिखा जाता है, कैसा पर्सनैलिटी है आपका, कैसा मतलब बॉडी है या जिम वाला बॉडी है कि नहीं, मतलब ऐसे ही आप हेल्दी है कि नहीं, वो सब ठीक है। तो वो सब देखा जाता है बहुत, जब फिट बॉडी है कि नहीं, ठीक है। तो वो सब क्या रहता है, फिट है तो आप कुछ भी कर सकते हैं, फिट नहीं है तो फिर बहुत दिक्कत होता है आदमी लोग को, ठीक है। इट डजेंट एंड here, मतलब यहाँ पर ख़त्म नहीं होता है, rather newer ideas will emerge, मतलब बहुत सारा न्यूअर आइडियाज़, नया आइडिया सब विल इमर्ज मतलब निकलेगा, इमर्ज मतलब और निकलेगा, ठीक है। विद टाइम, टाइम समय के साथ जैसे आप आगे बढ़ेंगे वैसे। When you develop more into this, sorry delve into मतलब अंदर जाएंगे, डेल्व मतलब और अंदर जाएंगे, मोर मतलब ज़्यादा, into this foreign language, into मतलब अंदर, into this foreign language.
इन और इनटू आप देखे होंगे, बहुत जगह इन का प्रयोग किया जाता है और इनटू का जगह इनटू, ठीक है। तो इन का जगह हम लोग कहाँ यूज़ करते हैं, जैसे बॉक्स के अंदर क्या है, बॉल है, बॉक्स के अंदर बॉल है। Ram Ram into the house, तो बाहर से जब, ये हम ठीक नहीं बोले सेंटेंस, ठीक है, ये बस मैं आपको बता रहा हूँ। Ram went into the house, ठीक है, ये ठीक है, ठीक है। अब मैं बस आपका मीनिंग बता रहा हूँ, इसके बारे में हम लोग और जानेंगे, ठीक है। बस अभी आप मीनिंग देख लीजिए। देखिए इनटू क्या होता है, बाहर से जब कोई अंदर तरफ आता है तो उसको इनटू बोलेंगे, ठीक है। लेकिन कोई अंदर ही है तो उसमें क्या बोलेंगे, इन, ठीक है। जैसे हम लोग क्या, जब डाइविंग आप तो जानते हैं, जैसे कोई स्विमिंग करता है, आप लोग भी बहुत लोग करते होंगे, तो स्विमिंग में क्या रहता है, हम लोग डाइव मारते हैं पानी के अंदर तो इनटू हो जाएगा, ठीक है। और जब कोई भी चीज़ जैसे अंदर है, जैसे बॉक्स के अंदर पेंसिल है, तो वहाँ पर इन आ जाएगा, ठीक है। अभी मैं आपसे कुछ पूछता हूँ, आप लोग अपना कमेंट दे दीजिएगा, अगर आप लोग सही दिए तो अच्छी बात है, मतलब आप लोग सीख रहे हैं, ठीक है। तो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। एक लड़का है, ठीक है, एक लड़का है, वो दरवाज़ा के अंदर बाहर से गया, ठीक है। और एक बार सुनिए, एक लड़का है, वो दरवाज़ा के अंदर बाहर से अंदर गया, तो आप क्या बोलेंगे, क्या लिखेंगे वहाँ पर इंग्लिश में? ठीक है, तो अब मैं सोचता हूँ कि आपने लिख लिया होगा। टाइम स्टैम्प लगा के लिखिएगा, जैसे अभी जो टाइम दिखा रहे वीडियो में, वो टाइम अगर आप बताते हैं तो अच्छे से पता चल जाता है। तो क्या लिखेंगे वहाँ से, इनटू, हाँ इनटू, क्योंकि बाहर से अंदर गया ना, तो Ram went into the house, into the house, ठीक है, दरवाजे के अंदर गया, into the house from the door, दरवाजे के सहारे से अंदर गया, ठीक है। और वो Ram is in the house, ठीक है, वो दरवाज़ा के अंदर है। और एक पूछते हैं, ठीक है, द एंट मतलब एक चींटी है, चींटी बॉक्स के अंदर है, तो यहाँ पर हम लोग क्या यूज़ करेंगे, इनटू करेंगे कि इन करेंगे? मैं बता रहा हूँ आंसर, आप लोग लिख लिए होंगे। यहाँ पर हम लोग यूज़ करेंगे इन, क्योंकि पहले से ही अंदर में है चींटी, वो बाहर से तो अंदर नहीं गया, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग अपना ख़त्म करेंगे manners का लेक्चर।
तो आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर आपको नहीं समझ आया तो वापस आप देख सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं और ये पीडीएफ भी आप लोग लिख सकते हैं, ठीक है। ये पीडीएफ मुझे इंग्लिश वाले डॉट कॉम से मिला है, जो कि बहुत अच्छे से समझाते हैं, ठीक है। तो तब तक के लिए मिलते हैं, बाय।